हेलो व्रीवन तो आज हम लोग स्टाफ करते हैं बुलियन अलजब्रा को ठीक है यह सेकेंड येर में पढ़ना है आप लोगो तो ध्यान कुरूआ कि इस वीडियो को देखिएगा और इसका नोर्स आप लोगो मेरे सांसाज बनाना है जहां पर वे आपको दिक्कास हो देरेक् कर सकते हैं मेसेज कर सकते हैं किसी परकास अपकोशन पूछ सकते हैं और इसका बुलियन अलजब्रा कमाई प्ले लिस्ट बना दोगा तो उसको जरूरूर्व कर लिजेगा और जैसे वीडियो आते जाएगा उसको देखिते जाएगा कहीं पे भी कोई दिक्कत होगा तो यह होता है कि अलजब्रा होता है जो बाइनरी नंबर सिस्टम जितना भी रहता है बस उसी को फूरा पढते हैं सौल्फ करते हैं पूरा अलजब्रा पादेव्स पस पुद्रा बुलियन पे हिरहा बाइन नबर सिस्टम पे हिरा एगा मतलब 0 और 1 पर हिरा गा वही चीज यह पर वही चीज यहां पर लिखा गया है कि एन अलजेब्रा ठोट लेल रहते हैं और जाखो यहीं पर लिखा हूँ एक एन अलजेब्रा विच दिल्स विद्धा बाइनरी नंबर सिस्टम इनोना गुलियन अलजेब्रा मतलब हम लोग जो भी अलजेब्रा को वह मुझे पढ़े है और false value के लिए zero का यूज़ करते हैं ठीक है इसके बाद आता है second कि what is logic gate logic gate होता क्या है और full explanation भी आपको बताने वाला है the logic gate is a electronic circuit which can take one or more input but output will be one क्या होता है logic gate electronic circuit होता है जिसमें एक अगर एक या एक सर्धीक input हम लोग अगर देते हैं तो output हमेशा हमें एक ही मिलता है ठीक है एक दो या एक साथ ही अगर input हम लोग देंगे logic gate के अंदर तो output हमें other side जब output मिलेगा तो एक ही मिलेगा ठीक है यहां तक सब को फिलिए है इसके बाद आता है कुछ note हम लोग लिखे हुए a logic gate are made of two diodes और transistor logic gate दो चीजों से बना रहाता है दायोट और transistor से इसके बाद है a logic gate is used to allow and deny a digital signal logic gate क्या करता है allow करता है कोई भी digital signal को pass करने के लिए और रोकने का भी काम कॉन करते है दिनाय उसको cancel कॉन करता है हमारा logic यह थी यहां तक किसी को problem चलिए डिकत होगा तो comment करना नेक्स्ट लोजीगें हमारा दो परकारके होते हैं लोजीगें दो परकारके होते हैं एक होता है हमारा basic logic और दूसरा होता है हमारा derived logic गेट तो आज की इस वीडियो में लुक देखेंगे basic logic और ऐसी next वीडियो में लोग देखेंगे derived logic तो सबसे पहले हम देखते है basic logic तो basic logic गेट हमारा तीन पर करता होता है जिसका नाम है एक end gate, or gate, or not gate, ठीक है, end gate, or gate, not gate, के लिए, इन सभी के बारे में लोग देखेंगे, और एकीन मालो, ये सब भीए ही question है, आपकी exam में बहुत पराते हैं, और एक और चीज़ आपको बताते हैं, कि जो भी चीज़ में पठा रहा हूं, जो भी इस notes में पुड़ है, ये सभी, इसी notes से आपकी exam में question आएंगे, इस एक number भी इधर या उधर नहीं होगा, मतलब जो भी question आपकी exam में पूशे जाते हैं, पूरा इसी notes से आएंगे, और मैंने भी इसी notes से ही exam दिया था, ये मैंने खुद का बनाया हूए notes है, इधर उधर से में मतलब बहुत सा मैं आपको provide कर रहा हूँ, तो ये आपके लिए benefit है, कि ज्यादा में अपना करके कम बहनत में आपका काम हो जा रहा है, तो बस पूरे video को अच्छे से देखिए, कहीं पर भी कोई दिक्कत होगा, तो आपने भाई से संपर्ख करिएगा, चलिए मैं वीडियो को continue करता हूँ, देखो, तो सबसे पहले में था कि तीन परकार के logic gate होते हैं, तो सबसे पहला था end gate, तो end gate क्या होता है, an end gate has two or more input, but it has only one output, end gate का भी वही चीज है, कि एक या एक साथीकर input देगे, तो हमें output क्या देगा, एक ही देगा, ठीक है, इसके बाद है, कि it is also called logic multiplication, इसे हम लोग logical multiplication द काते हैं, logical multiplication, क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका जो symbol होता है, a dot b होता है, ठीक है, तो यह multiply इसको हम लोग बोलते है, a dot b को, ओके, आगे और हम लोग अच्छे से देखेंगे, in which, if all input are true, then output are true, अगर एक, अगर सभी input true होंगे, तभी output क्या होगा, true होगा, क्योंकि एक multiplication है, a dot b, तो अगर suppose करो कि हम लोग true value के लिए क्या माने है, one, और false value के लिए, zero, तो अगर दोनों में से कोई एक zero होगा, तो answer क्या एगा, zero, दोनों वोगर one होंगे, तभी न answer, दोनों में दाथ लगाते हैं, तभी न दोनों का answer क्या एगा, one आगा, तो जब दोनों true है, तब one आगा अगर दोनों में से कोई एक फॉल्स रहेंगे तो एंसर फॉल्स आएगा तो वही चीज यहां पर लिखा के है अपने सभी बना के लिख लेगा अगर इंगा मैं आएगा तो समझ में आना चाहिए इसके बाद और यह पॉइंट है कि इफ एनी वान इस फॉल्स अगर एक भी अगलत होंगे उसी चीज़ वालाग हम बहुत में लिख दी हैं अगर एक भी गलत होंगे तो एंसर क्या आगा गलत ही आएगा फॉल्स ही आएगा किलिया हुआ और वहीं चीज़ को सेम में यह आगर जो ऊपूट भेलु है अगर रॉन मतलब आउपूट जो रिजल्ट जब शोड़ीस रखते हैं तो सबस्ता है इतना लिखने के बाद एक सिंबल लिख दिजेगा कि सिंबल क्या होता है एड डॉट बीस अंब लोग इसको लिखते हैं और इसका सिंबल हो जाएगा डॉट सिंबल सम्में पाचान रखता है कि यह आई डिगेट है इसके पर आता है सॉर्केट डाइग्रांस सॉर्केट ड्राइगरांस बहुत तो देखो इसका circuit diagram क्या होता है, जैसे कि यह होता है हमारा end gate का figure, ऐसे end gate का पुरा इस figure है हमारा, पुरा circle ऐसे रहता है, ठीक है, इसको, और यहां से अगर दो input लेंगे, A और B, तो output क्या है हमारा, एक ही आएगा, ठीक है, यह तो मैं आप पहले हैं, और किस परकार से आएग A, B अगर लेंगे, A, B लेंगे, तो answer में क्या हैगा, A dot B, और इसको ही हम लोग लिखते हैं, A, B भी लिखते हैं, A, B लिखोगे, तो multiply ही का symbol आता है, और A dot भी लिखोगे, तो multiply है, ठीक है, तो वो multiply ही है, इसके बाद इसका truth table, देखो, सेम दो है A और B, A और B, और A, B अग हम लोगो लिखना रहा है, truth table, तो कैसे लिखते हैं, सबसे पहले 2 0 लिख देता है, एक टेकनिक आपको बताते हैं, फिर 2 1 लिखते हैं, और फिर 0 1, 0 1, फिर 0 और 1, ये 2 मेरा हो जाएगा, truth table बनाना आए या में, तो कैसे सबसे पहले ये चीछ हम लोग कैसे लिखेंगे, input क फिर 0, फिर 1, फिर 1, ये माउस नम लिख रहा है, इसले ऐसे लिखा रहा है, ठीक है, समझ में आपको आजा मचिए, 0 0, 1, 2 0, 2 1 लिख दी हैं, और उसके बाद फिर 1 0, 1, फिर 1 0, 1, बस यही चीज़ हम लिखेंगे, और इसका इसका रिजरत का बाब करेंगे, तो A dot B, अग जीरो और वगा मैं तो ये फिर फल्स है, तो ऐसर कहा एगा, जीरो, 1 0 है तो जीरो, और 1 1, बस दोनों सेम है, सही है, तो 1, वही चीज़ आपके है, कि लिखा है, कि लिखा है, किसमें कोई प्रॉब्लम कैसे लिखाया रहते बाद, चले इसको मित आते हैं, हासे में, फिर आ संदेखने कि में पूचेगा और पूछेगा किसको सबस्क्राइब सब्सक्राइब इसको बताए अब इसको बताई में अब तो इसका टूली सब्सक्राइब से सब्सक्राइब रिखंगे जैसे जए स्टेंल और पर शुर्फ रिफुप इस वीडियो पर देखिएगा तो ही आपको बनाने आ जाएगा जैसे हम इंपूत लेते हैं पहले दो बाति है अरुनी तो कैसे लेते हैं से मुझे यहां पैले तो एक्स दब्सक्राइब कर निकिटे है इस मैं और जेद तो थे मुझे आत्रा है उन्पूत लेते हैं तो तीन इसका फर्मूला होता है कि जितना वरियेबल ना इसको तू का पावर में लागा तू इन्सर कितना एगा एथ क्या है अधा एथ होना चाहरा चाहर आथ है तो तब इसको कैसे बनाएंगा और तीन दरियेबल है तो सबसे पहले 4 0 लिखें और फिर 4-1 और उसके बाद 4 4 होगे इसके बाद 2 बाप यह दो 0 बें धो 1 और उसके बाद 1011 यहीं दो और तीन वरीवल आपको याद आना चेंगे इंपूट कैसे लेता है तू का पावर्ड तू को बनाना है इंपूट लेना उसका तू का पावर्ड अगर दो फोर होगा तो यह फोर है यहीं दो आपको याद रखना है तो इसका इंपूट कैसे लेना को समझ में आ गया दो जिरो फिर जिरो फिर नटीर ने खतम और इसका यहां तक आप लोग आसानी से लिग सकते हो और जैसे जैसे पेपर इंजान में आते हो वह भी मैं आपको प्रेटिस कराऊंगा तो आपको तेन्सण नहीं लेना है जो में पया वहार ऊंख समाज में आ रहा है कि न हीए इसके बाड़ आता है में और इस मुरें बार मूंज सक्तली तोनली something से मोई कि इसमें प्रकूत हमारा यह लेकिन यह लोग क्या करते हैं लेकिन हम लोग क्या करते हैं यह मतलब एक से इन होते हैके लेकिन इसका इसलिका में SparkLight करना है तो और वह के आकार सब्सक्राइक है कि इसके बात इसके बाद इंपुचे शुद्रू दान aí तो इडीशन में कई एक कोई भी एकقول देने रहागा तो आखर क्या रहागा साही रहागा का कि इसके इस वार्ट ईतीच ओंट कौण लोगिकस अब कहते हैं क्योंकि इसमें पूरा एक और ग्रेच में यह करते हैं इसके बाद if all is false then false अगर सब गलत रहेंगे और गेट में तब हमारा एंसर क्याएगा गलत हैगा नहीं तो सही होगा कैसे क्योंकि जब अब भी आप एडिशन करते हो तो 0 में अगर 1 को एड करोगे तो एंसर क्या एगा 1 आएगा ठीक है तीन वेरीबल है तो 2 0 है एक 1 है एंसर क्या एगा 1 है तो जब तक पूरा अगर 0 ना हो तब तक आपका एंसर 0 आहीं नहीं सकता है एडिशन में तो इसलिए और गेट में क्या लिखा है हमें दो पॉइंट अपने से लिख सकते हो कि अगर कि इफ एनिवान इंपुट इस ट्रू अगर कोई एक इंपूट सही रहता है तो एंसर में कहाएगा हमारा सही ही आएगा गलत करने के लिए अगर सभी एंसर गलत होंगे तभी हमारा एंसर में फॉल्स होगा यह सिंबल हो गया किरिया नहीं तक बिपनी सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह फिगर बजाएगा हमारा और और दो लेंगे तो आउट्रूट में कहाएगा एक ही आएगा एक प्लस बी ऐसे तीन रिवाल का भी लेंगे तो एक्स प्लस वाई प्लस जेल आएगा अब इसका प्रूट नहीं कैसे बनता दम एजी है यह आप लोग इंप 00110101 इंपुट ले हे अर इसका आइछ कहाएगा जब दोनों और सों एक तो ऊंसे लाएग 1110 1121 0033 ये विशाने तुक हो गया ऐसे तीन वेरिवल में ये दोनों गलत तीनों गलत है जिरो और बागी तीसी में भी सब में one कहीं नहीं है तो इसलिए सब का इंसर क्या जाएगा हुआ करना है पर घत्लिए कर राइन जो लोग बांबर सिस्ट्म इसलिए तो पोई गिश्राग फिर से नमबर सिस्ट्म है है इसके बार रहे हैं ज्याह दिकत नहीं हो रहा है अगर नहीं हु रहा है तो कोई बात ही नहीं हो पूर आया तो जरूर उसको देख के आजेंगे इसके लास्ट हमारा थाय सब्सक्राइब लॉजीकल कॉंप्लिमेंट इसको बोलता है बचल देंगे जाए बगदें सिंबल यह कोंपलिमेंट बोलते हैं तो देखो यह क्या कड़ता है हमारा कि it convert true to false and false to true simple यह convert उल्टा कर देता है जो वैलु हमारा सही होगा उसको गलत में बदल देता है जो गलत होगा उसको सही में बदल जाता है कौन not get ठीक है it is also called inverter इसको वोग इनवार्टर भी करता है इनवार्टर क्या करता है convert करता है तो उसी परकास से not करता है convert करता है true value को false value में और false value को true value में ठीक है इसको इनवार्टर भी करते हैं it convert high input one to low zero wise versa मतलब देखो अगर one होगा input अगर one होगा मतलब यह तो हाई है इसको convert कर देगा zero में carry once zero पर दिरा देगा अगर zero होगा तो इसको convert कर देगा one में बस इसका यही काम है सिंपल है it has only one input and one output और इसमें क्या होता है बाकी सब जैसे दो अगर आप लोग पढ़े हैं get पढ़े हैं and get और get उसमें दो input आता था चाहिए दो साधीक input आता था तो output हमारे क्या होता था one लेकिन इसमें अगर हम बात करें इसमें अगर हमारा एक इंपूट होगा तो आउपूट भी क्या होगा one सिर्फ एक ही इंपूट होता है और आउपूट भी एक ही होता है तो यह हमारा figure होता है और just risk में से जो output निकलेगा compliment निकलेगा a compliment यह सिम्बल याद रखना और इसका truth table simple होता है और एक ही variable होते दो ही होगा 0 और 1 ठीक है अब इस पर हम लोग सोर्केट डाइगराम देखों यहां पर हम कुछ प्रैक्टिस किये हैं और आपको सोच रहें करा देते हैं तो इससे एक जांद इस परकार से question आते भी हैं कि यहां पर हम यहां पर briefly एक लिख लिए हैं इसको देखिए यहां पर briefly लिखे हुए हैं इसको समझेए end gate का circuit diagram कैसे होता है इस परकार सोतर सीज़र all gate का ऐसे होता है नोट gate का ऐसे होता है और इसको में लोग मुटिप्लाइग के लिए उच करते हैं end gate को और ग्रेट को एड के लिए उच करते हैं और नोट gate को कॉंप्लिमेंट के लिए उच करते हैं अब एक ऐसा question आप आजिए और इसका circuit diagram बनाए ठीक है देखो एक समझा दें उसके पर दूसरा आप बनाएगा विडियो को पोश्च करके हैं जैसे यह है तो इसमें सबसे पहल लेंगे A, B, C उसके बाद, A step by step चलेंगे, सबसे पहले ऐन चोटा वाला को लेंगे B लेंगे A, B को करना है तो A लिए हैं यहांसे A पर B आया ओच है और यह A, B क्या है, multiply मतलब multiply है, A dot B है तो multiply करने कि लिए क्लिए तो जो इसमें से बाहर निकालोगे दो आप इंपुट आगया ए और भी निकाल देढ़ें एड़ करके इसके बाद क्या है उसके ऊपर उपर कॉंपलिमेंट लगा हुए यह कॉंपलिमेंट के लिए नोट के यूज करेंगे तो नोट के यूज किये तक कॉंप्लीमेंट को फिए फिगर बना देंगे और उसके बाद इसमेंसे ए बी कॉंप्लीमेंट निकल गया है यहां तक इसको रोख दिये हैं ठीक है और नीचे वाले देखें यह उपर वाला लोग थिया है उसके बाद उसके बाद ऊपर कॉंप्लीमेंट लगा हुए असरे कांप्लीमेंट करना कि दोनों को इत करने डूनों के बीच में तो इसके बार इन सभी के ऊपर इसके बार कॉम्लिमेंट करने के निकाल एका देंगे दोनों को तो क्या निकाल जागा इन दोनों के ऊपर कॉंप्रिमैंट निकाल जागा देखुंथए आज जो की दूनों को बना सकते हैं और ये कॉश्चन देते आज हब पाछ। लेकिए पूस्चन अभी बनाईया तो यह सपिर बनाए वगए तो पहले इसको अपने से प्रेक्षिछ करें नहीं करेंग, यह ने पर यह देख लिख लीकाएं बनाए है और उसको निकालेंगे तो ए प्लस सी बन गया और उसके वाद उसके उपर बनाए है योगा कोशन और नहीं तो जली कैसि शुर्ण बनके आगया इतना सिंपल था ऐसे करके और कोश्चन बनाई है यह वाला यह सब कर देग्रम बनाई है और फिर चलिए अपर बना लिए होंगे और यहां से हम लोगे पर फास्ट इसको में एक्स्प्लेंट कर देते हैं सबसेर पहला जो यह है एक बी सी और उपर कॉंपलिमें बुमेंट लगा हुए है और उसको तो टौस से निकलऊ सथे इसको फिकर बनाइंगा स्वाल कर देखना की निद्सके आगा है तो इसको द्हान को विफेगा देखना कर दकाना यह हमारा compliment है तो बी आधा पर लाएंगे और compliment के यूज़ करेंगे और B को compliment बना देंगे फिर ऐसे ही सी हमारा बीना compliment का है तो C डिरेक्ट आ जाएगा और इन तीनों multiply में है तो और gate से हम लोग निकाल दिये हैं आप और गेर का symbol बना दिये हैं और sorry multiply है तो end gate का symbol बना दिये और end gate से निकाल दिये तो ए कंप्लिमेंट B और C हो गया ऐसे ही ABC compliment है तो एसे आजागा B आजागा और C को हम लोग कंप्लिमेंट बना के लेके आएंगे बीच में कंप्लिमेंट के symbol बना के निकाल लेंगे से और उसके बाद हम लोग फिर ए निगर के यूज करेंगे और ABC निकाल लेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे यह देखो इडिशन के सिंबल इन दोनों को एड किये हैं और तीनों को एड कर दिए तो यह एंसर हमारा ऐसे आगया फिर उसके उपर compliment है तो compliment का सिंबल बना दिए फिगर बना दिए और वहां सम लोग निकाल दिए तो यह हमरें तक बन गया उसके बाद यह और यह दोनों हम दों बना दिए यह बना दिए यह बना दिए अब दोनों को मारें को करने के का करें निकाल देकर निकाल देगे कि तो आज की वीडियो को यहीं के समाप करते हैंoks य हम लोग परेंगे दिराइवर्जर के खेल किरा कि दीरें दीरेद करके पांच और श colors यह ज्यूज लगए पुर्हा पढ़ने के बाद कोई भी कोश्चन आ रहा है तो आप लोग जो भी चीज पढ़ाएं नोर्स अपने कोपी में स्वेम बनाईएगा यह नहीं होना चाहिए कि आप लोग अभी पढ़ रहा है तो मेरे से कहिए कि इसको पीडिया भेज दीजे तो अब लेवल अभी नहीं कराएंगे यह अब लेवल करेंगे एक जाम से दस दिन पहले जो बच्चे मेरे से अभी नहीं जुरेंगे और एक जाम के समय जो बच्चे जुरेंगे वो तो पढ़ेंगे नहीं उनको चाहिए कि बस एक दिन में में को कहीं से कुछ मिल जाए और वह ऐसे बच्चे क्याद हो करें पूरा दीटेल में पर नहीं पाते हैं आप लोग अभी दीटेल में पर रहा है तो नोर्स अपने से बनाएंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा क्योंकि यह सब फीगर बनाने वाले कोश्चन है तो सबसे पहले आप वीडियो देख लिए डिफिनिसान मेरे सांस साथ लिख लीजिए और जो भी यह सब्सक्राइब रहा था यह लोग आप अपने से बनाने के कोशिश करिएगा थोड़ा बहुत वीडियो पर देखिएगा सब्सक्राइब करने वाले हैं सब्सक्राइब कर देना मिलेंगे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन टेक केर